बहुत ठगी हो रही है आजकल, बहुत ठगी हो रही है। एसएमएस से आ जा रहा है, ठग लिए जा रहे हैं। आम आदमी रोज ठगी की शिकायत CyberFraud में जाके कि भाई cyber crime में कि देखिए ठग लिए गए। लेकिन कौन ठग लिया जा रहा है? संभल कर रहे हैं, IAS अफसरों के नाम पर ठग न लें, इसलिए ये खबर बतानी पड़ रही है। चलिए पूरी खबर क्या है बता देता हूं आपको। आजकल आप साइबर ठगी के बारे में बहुत सुन रहे होंगे। लोगों को सावधान किया जाता है, सचेत किया जाता है कि साइबर ठगी से बचिए। ऑनलाइन माध्यम से किसी को चूना लगाना बहुत आम हो चुका है। बहुत सारी खबर आप सुने होंगे कि फर्जी आईडी बनाकर दोस्तों से और रिश्तेदारों से पैसा मांगा जाता है। हाल देख लीजिए, आज के जमाने में साइबर ठग इतने शातिर हो गए हैं कि IAS अधिकारियों को भी नहीं बख्शा जा रहा है। अधिकारी के नाम पर बेखौफ होकर ठगी की जा रही है। जबलपुर, उमरिया, शहडोल और धार collector के नाम पर वसूली की घटना को अंजाम दिया जा रहा है। रिश्तेदारों को मैसेज किया जा रहा है। इस चक्कर में जबलपुर collector के परिचित फंस भी गए हैं। चलिए आगे बता देता हूं। आज जब जबलपुर से खबर आई तो मैं चौंक गया। किसी की इतनी हिम्मत कैसे हो सकती है collector साहब की फर्जी आईडी बनाकर पैसा ठग ले। देख लीजिए तस्वीर, ये जबलपुर के collector दीपक सक्सेना साहब हैं। इन्हीं के नाम से किसी ने फर्जी व्हाट्सएप आईडी बनाया और collector के जान पहचान वालों से पैसा मांगने लगे। और सुनिए, collector के रिश्तेदार भी इस ठग के झांसे में आ गए और फटाक से 25,000 रुपया ट्रांसफर भी कर दिया। जब collector को ठगी का पता चला तो collector साहब एकदम से हैरान हो गए। दीपक सक्सेना ने तत्काल पुलिस में शिकायत कर दी। collector साहब बता रहे हैं कि कैसे उनके करीबी को साइबर ठग ने चूना लगाया है। सुन लीजिए जरा।
मेरे फर्जी अकाउंट से उनको एक मैसेज गया जिसमें उन्होंने कहा कि ये लिखा कि मेरे एक परिचित हैं, आर्मी में ऑफिसर हैं, उनका ट्रांसफ़र हो गया है और उनके पास अच्छा फर्नीचर है, लेकिन दूर ट्रांसफ़र हो गया तो फर्नीचर ले नहीं जा पा रहे हैं वो, तो आपको यदि आवश्यकता हो तो आप उनसे बात कर लीजिए फर्नीचर के बारे में। और एक नंबर उन्होंने उसमें दिया। कोइंसिडेंटली उनको फर्नीचर की आवश्यकता थी, उनको लगा कि भाई मेरे माध्यम से आ रहा है तो शायद रिलायबल होगा। उन्होंने आपस में बात कर ली, बात करने पर उनको विश्वसनीय लगा व्यक्ति, उन्होंने कुछ एडवांस मांगा, उन्होंने एडवांस जमा करा दिया। तो वो लेकिन जैसी जमा करा इस बीच फिर मेरी उनसे बात हो गई। फिर मैंने उनको मना किया कि आप आगे मत करिए।
बताइए भला, फर्जी तरीके से रिश्तेदार से फोन पर बात करके सौदेबाजी भी कर लिया। अच्छा हुआ अभी एडवांस ही दिया था, पूरे फर्नीचर का बिल अगर चुकता कर देते तो और भी ज़्यादा नुकसान हो जाता। आप अगली खबर देख लीजिए। धार collector प्रियांक मिश्रा के नाम से किसी ने फर्जी व्हाट्सएप बनाया है, जिसमें collector का फोटो लगाकर आरोपी लोगों से संपर्क करने की कोशिश कर रहा था। तस्वीर देखिए, व्हाट्सएप का स्क्रीनशॉट दिखा रहे हैं। पूरा का पूरा मैसेज अंग्रेजी में किया गया है। शुद्धता देखिए अंग्रेजी की। लिखा हुआ है कि किसी मीटिंग में व्यस्त हूं, कुछ फंड कर दो, मैं तुम्हें वापस कर दूंगा। उमरिया और शहडोल में भी collector के नाम से फर्जी व्हाट्सएप नंबर के माध्यम से पैसों की डिमांड की जा रही है। शहडोल के collector तरुण भटनागर और उमरिया के collector धनेंद्र कुमार जैन के नाम से भी ऐसा ही व्हाट्सएप मैसेज किया जा रहा है। ये कोई पक्का गिरोह है गुरु।
ये पक्का कोई गिरोह है जो छोटे मोटे आदमियों को नहीं ठग रहा है, सीधे कलेक्टरों को ही ठगना है। आप कुछ collector ऐसे होंगे कि सोचे यार हम अपनी बात कैसे बता दें, कैसे बता दें कि collector ठग लिए जा रहे हैं, तो कुछ लोग इज्जत बचा रहे होंगे। अब पता नहीं जबलपुर जैसे में सक्सेना साहब जैसा सज्जन आदमी कोई ना हो, पता नहीं कितने जिलों के कलेक्टरों को ठग लिया गया हो। लेकिन सावधान रहिएगा, नहीं रहेंगे, नहीं बताएंगे तो Vistaar News अपनी जिम्मेदारी निभाएगा। आम आदमी हो चाहे अफसर, सबको सावधान करेंगे। कलेक्टरों को ठग लिया जा रहा है, परिजनों को लपेटने का पूरा प्रयास किया जा रहा है, लेकिन शुक्र है इन जगहों से अभी तक आरोपी के झांसे में कोई लोग नहीं आए हैं। 3 अलग अलग जिलों के collector के नाम पर फर्जी व्हाट्सएप का स्क्रीनशॉट देख लीजिए। सब में ऊपर का 3 मैसेज कॉमन दिखाई दे रहा है। मैंने आपसे कहा ना कि कोई पक्का एक गिरोह ही है ये। देखकर कोई भी यही अंदाजा लगाएगा कि कलेक्टरों के नाम पर वसूली करने वाला व्यक्ति कोई एक ही है। अपराधी कितना बेखौफ है, जरा ये देखिए, जिलाधिकारी का डर नहीं है। खैर, ऐसे लोगों से बचकर रहिएगा, साइबर ठग की चपेट में मत आइएगा। चलिए आपको ये भी बता देते हैं, अगर आप साइबर ठग का शिकार होंगे तो आपको करना क्या है। सबसे पहले जिस अकाउंट से पैसा निकला है उससे जुड़े सारे कार्ड बंद करवा दीजिए, यानी ब्लॉक करवा दीजिए। बैंक वालों को बोलिए कि तुरंत इसको तुरंत फ्रीज कर दें। इसके बाद आपको तुरंत शिकायत करना है। आप साइबर पुलिस में कंप्लेन करिए या फिर हेल्पलाइन नंबर भी यूज कर सकते हैं। ऑनलाइन पोर्टल और आरबीआई की पोर्टल की भी जानकारी हम आपको ग्राफिक्स में दिखा रहे हैं, तो थोड़ा भी लापरवाही नहीं करना है। ऐसी कोई भी घटना घटे तुरंत कार्रवाई के लिए आगे बढ़ जाना है, संकोच नहीं करना है, न छिपा के रहना नहीं। याद रखिएगा, पूरा पैसा लूट लिया जाएगा।